आप देख रहे हैं sdm_news, मैं हूं रियाद अंसारी। इस वक्त मैं महाराष्ट्र के तारीख़ी शहर औरंगाबाद से बात कर रहा हूं और आज का जो मेरा विषय है वो आपने देखा होगा अखबारात के अंदर कि शिमला के अंदर संजौली मस्जिद पे जो तनाज़ा चल रहा है, तो इसके ऊपर वहाँ के मुसलमानों ने ऐलान किया है कि हम ऊपरी दो मंजिल जो बनी हुई है एक्स्ट्रा उसको हम तोड़ देंगे। उसको लेकर पूरे शिमला में, पूरे संजौली में एक हंगामा हुआ और पूरे नेशनल मीडिया पर उसको लाइव बताया गया और हज़ारों हज़ारों लोग जो है तो रास्ते पे आए। वो सारी बात आपने देखा, जिसको लेकर आज हम समझते हैं कि एक अजीब गरीब देश में माहौल देखने को मिल रहा है। एक एक तबका ख़ासकर मुसलमान एक अजीब गरीब एक एहसास कमतरी और अपनी बेचैनी को महसूस कर रहा है। और चूँकि दूसरी तरफ एक मुहिम अभियान चलाया जा रहा है पूरे देश के अंदर कि वक्फ बोर्ड को बचाने के लिए क्यू आर कोड के ज़रिए से एक अभियान चलाया जा रहा है कि वह अपनी एक अपनी नाराज़गी का इजहार कीजिए और उसका उस बिल की जो है तो मुखाल जो है तो मुखालफत कीजिए। ये सारी बात आ रही है और अल्हम्दुलिल्लाह जब तक हमें जो जानकारी मिली है दो करोड़ से ज़ायद लोगों ने अब तक वहाँ अपनी शिकायत दर्ज करा दी है ऑनलाइन। ये सारी बात आपने देखा, अखबार के अंदर भी पढ़ा, सारी बात सही है। लेकिन मैं जो अभियान चला रहे ख़ास करके हमारे जो उलमाए दीन, उलमाए इकराम, और मैं समझता हूँ कि इसमें अब कोई मुस्लिम तंजीम जमात छुटी हुई नहीं है, बल्कि मस्जिदों के अंदर तक इसके ऐलानात हुए, मस्जिदों के बाहर तक इसके क्यू आर कोड के जो है तो टेबल लगे। ये आप हम मीडिया पे देख रहे हैं, सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, बाज़ाब्ता इसके ऐलानात भी हो रहे हैं, ये सारी बात हो रही है। लेकिन मैं हमारे काबिल एहतराम उलमा इकराम, मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के ज़िम्मेदारान से अदबन गुजारिश करता हूँ कि जैसा आप ये अभियान चला रहे हैं कि भाई ये वक्फ बोर्ड को बचाना है, सारी बात है, लेकिन ये शिमला के अंदर जो संजौली के अंदर मस्जिद का तनाज़ा उभरा, तो इसके अंदर एक एक बात बहुत नुमाया है, उसको हमारे पूरे देश के मुसलमानों को, पूरे देश के मुसलमानों को बहुत सोचने की ज़रूरत है कि अब आप जो भी आप मस्जिद बना रहे हैं उसकी परमिशन बाकायदा आप अच्छी तरीके से ले। आप चार मंजिला बना रहे हैं, पाँच मंजिला बना रहे हैं, ऊपर कुछ जो है तो जो तो टेरिस खुला छोड़ रहे हैं। अब एक एक बात बात एक एक छोटी छोटी बात का इंदराज करें आप। मस्जिद कितने बाई कितने की है, बाहर पार्किंग का हिस्सा कितना है, उसका मतलब सात बारह कैसा है, रजिस्ट्री कैसी है, ये सारी बातों को आप यहाँ से अब तक जो चला चला भाईचारगी में चला, लेकिन अब ऐसा हो गया कि अजीब गरीब नफ़रत हो गई। जबकि मंदिर और मस्जिद और गुरुद्वारे और ये चर्च, ये कहा जाता है कि अमन शांति के केंद्र है।
ये हमने शांति के केंद्र है ऐसा कहा जाता है, लेकिन अफसोस की बात है कि भाई दो मंजिलें अगर तामीर हो जाती है तो उसके ऊपर एक हंगामा होता है और वही शांति के केंद्र के ऊपर जो दो मंजिलें बनी हुई है उसको तोड़ने की बात की जाती है। ठीक है, कानून के ऊपर तो कोई नहीं है, कानून की पासदारी होनी चाहिए, कानून के ऊपर अमल होना चाहिए, लेकिन सवाल ये है, हमने एक दिल्ली के अंदर का वाक़या ये भी देखा है, आपने देखा होगा कि भाई कुछ नमाज का जब वक्त आता है, ख़ास ख़ास करके ईद का, बकरीद का, तो कुछ लोग या जुमे की नमाज का टाइम आप देखा होगा कि रोड पे लोग नमाज़ पढ़ लेते हैं। जब रोड पे एक शख्स बंदा नमाज़ पढ़ रहा था, आपने देखा इससे पहले वाक़या वीडियो वायरल हुआ कि भाई एक पुलिस का जवान जो है तो उसके ऊपर मतलब लात मार रहा है और मतलब रोड पे आपने ट्रैफिक जाम क्यों किया। उसका मकसद ये था कि भाई आपने रोड पे आप नमाज़ कैसा पढ़ रहे हैं। तो भाई हमारे जो शिमला के ज़िम्मेदारान हैं, ख़ासकर हमारे हिंदू भाई है भाई, और वहाँ के जो हिंदू लीडरान हैं उनसे भी हमारे अदबन गुजारिश है कि साहब जब मुसलमान रोड पे नमाज़ पढ़ता है तो आपको तकलीफ़ होती है, आप बोलते हैं कि भाई रोड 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 जाम कर दे रहे आप आप ट्रैफिक जाम कर दे रहे। ये अगर दो चार मंजिलें बढ़ जाती है तो वहाँ की आबादी के हिसाब से जो है तो ईद का मौका है, बकरीद का मौका है, जुमे की नमाज़ का मौका है, तो पूरे लोग आराम से जो है तो एक मस्जिद के अंदर इत्मीनान के साथ एक इमारत के अंदर जमा होकर, यानी कि मस्जिद के अंदर जमा होकर नमाज़ अदा करेंगे, ना उससे किसको शोर गुल होगा, ना हंगामा होगा, ना ट्रैफिक होगा, ना कोई शिकायत होंगी। तो आप इस पहलू पर भी गौर कीजिए ना। जबकि हम दूसरी तरफ ये भी देखते हैं कि भाई सरकार जो है तो हर राज्य के अंदर मंदिरों को जो है तो जो है तो उनको अतियात देती है, उनको मुराद देती है, उनको सहूलत देती है, उनके डेवलपमेंट के लिए फ़ंड देती है। देखिए उससे किसको नाराज़गी नहीं, जो भी आप मंदिर है, मस्जिद है, गुरुद्वारे है, चर्च है, अगर सरकार देती है, कोई मदद देती है तो कोई अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन सवाल ये है कि मस्जिद के वास्ते मुसलमानों ने कभी आपसे फ़ंड नहीं मांगा कि हमको मस्जिद तामीर करना है या मस्जिद को डेवलप करना है या उसको बहुत एक बहुत ऐतिहासिक उसको जो है तो मीनार बना रहा है और हम मतलब किसी स्टेट से या किसी आमदार से ख़ास से मुसलमान पैसे मांग रहे हो कि भाई आप दो पाँच लाख रुपए का चेक दो या आपकी निधि से जो है तो पचास एक लाख रुपए दो ताकि हम जो है तो मस्जिद बनाते हैं। ऐसा कभी देखने में नहीं आया। बल्कि मस्जिद के बारे में तो इतना बारीकी का अहकाम है कि भाई वो ज़मीन पाक हो, पाक सुथरी हो, मतलब कोई तनाज़े वाली ना हो, कोई लोचे लफड़े वाली ना हो, वो कोई कब्ज़ा करने वाली ना हो और बहुत मतलब एक पूरा मामला लीगल हो। ये शुरू से ये मामला चलते आया है और उसके बाद भी अगर इस तरह की बात उठती है तो ये अफसोस की बात है। अब सवाल ये है कि जो जिन्होंने मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी, वो उलमा इकराम जो पास टाइम के नमाजी थे, जो शहीद हुए, जिन्होंने फांसी के फंदे को चूमा और अंग्रेज़ों ने उनको फांसी पे फांसी पे टंगाया था, क्योंकि ये आज़ादी की मांग कर रहे थे, ये देश के लिए लड़ रहे थे। और कई ऐसे जो जवान जो हमारे देश पे डटे हुए हैं, उसमें मुसलमान भी हैं, जो वक्त पड़ने पे अपनी जान का नजराना देने के लिए तैयार है। क्या देश ने वो नहीं देखा? कैप्टन उस्मान, ब्रिगेडियर उस्मान, अब्दुल हमीद परमवीर चक्र, जिन्हें पाकिस्तान को टैंक उड़ाया था। क्या क्या खुशगवार पल थे कि एक मुसलमान अब्दुल हमीद नामी एक फ़ौजी जवान भारत देश के लिए मर मिटता है, पाकिस्तान को टैंक को उड़ाता है और भारत को जीत दिलाता है।
अब अब्दुल हमीद कौन था? अब्दुल हमीद एक मुसलमान था। अब्दुल हमीद एक मुसलमान था, उसके पूर्वज, उसके नातावाइक सब मुसलमान थे। कहीं ना कहीं वो मुस्लिम समाज का बंदा था, एक मुस्लिम कौम के कम्युनिटी से आता था। अब बताइए कि जो मुसलमानों ने देश के लिए बेपनाह कुर्बानियाँ दी, जो उलमाए कराम जो उलमाए कराम ने देश के लिए बेपनाह कुर्बानियाँ दी और आज भी देने के लिए तैयार है, वक्त पड़ने अपने जान का नजराना देने भारत की हिफाजत के लिए तैयार है। और हाँ, और हमारे ए पी जे अब्दुल कलाम जो भी एक मुसलमान राष्ट्रपति गुजरे भारत के, अभी हाल ही में उनका मतलब देहांत हुआ, उन्होंने जो है तो भारत को एक मिसाइल बना के दिया, भारत देश को शक्तिशाली बनाया, ऐसा देश इतना शक्तिशाली बनाया कि किसी की ज़रूरत नहीं है, खास करके पाकिस्तान की, चाइना की, भारत की तरफ आंख उठा कर देखे। ये कहीं ना कहीं अब्दुल ए पी जे अब्दुल कलाम कौन थे? एक मुसलमान थे, मुसलमान थे और बड़े इज़्ज़त के साथ देश ने भी उनको सम्मान दिया। अगर देश के लिए उन्होंने कुछ किया है तो यकीनन देश ने भी उनके लिए बहुत कुछ दिया है, उनको राष्ट्रपति बनाया है, इससे भी हम इनकार नहीं कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये साहब, अगर कोई बंदा कुछ कम्युनिटी से आता है, अगर मुसलमान कम्युनिटी से आता है, अगर प्रधानमंत्री भी बन जाता है, अगर वो राष्ट्रपति बन जाता है, तो क्या वो अपने धर्म को भूलता है? अगर सिख सिख समाज का धर्म का कोई बंदा अगर राष्ट्रपति बन जाता है, प्रधानमंत्री बन जाता है, जैसे मनमोहन सिंह बने थे, तो क्या उन्होंने अपने धर्म को छोड़ा था? वो तो बराबर गुरुद्वारा गए, जो भी गए उनके धर्म के हिसाब से उन्होंने उसको फॉलो किया, सारी बात है। तो कहीं ना कहीं धर्म जो है तो एक बहुत एहसास बात है। तो हमारे देश के जितने भी राज्य हैं, वहाँ के जो मतलब प्रधानमंत्री है, मुख्यमंत्री है, उनको सोचना चाहिए कि भाई इसके अंदर कम से कम राजनीति मत करो। क्यों? क्योंकि ये ईश्वर का घर है, जिसे हम अल्लाह कहते हैं, राम कहते हैं, रहीम कहते हैं, भगवान कहते हैं, गॉड कहते हैं, पता नहीं उनको कहे कितने कितने नामों से पुकारा जाता है, कितने नामों से पहचाना जाता है। और आज वो घर के अंदर क्या होता था साहब, एक नमाज़ पढ़ते थे, लोग चले जाते थे, तो आप पूरे रोड के ऊपर रास्ते पे आ गए, पूरे रोड के ऊपर रास्ते पे आ गए। ज़रा सोचिए कि जो मुसलमान देश की हिफाजत के लिए मर मिटने के लिए तैयार हो, मर मिटने के लिए तैयार है, और कई हज़ारों मुसलमानों ने देश के लिए शहादत दी है, ये इतिहास उठा के देखो। और आज उसी समाज के कोई गांव में, कुछ शहर में अगर वो अपनी इबादत के लिए अगर दो इमारत बना लेते हैं, चलो ठीक है उनकी गलती सही, हम ये नहीं बोले कि उनकी गलती नहीं है, बना लेते हैं, तो बताइए कौन सा जुर्म है, कौन सा जुर्म है? ये हम जुर्म इसलिए उस पर इसलिए हम सवाल उठा सवाल खड़े कर रहे हैं कि दूसरी तरफ सरकारें जो है तो मंदिरों को जो है तो उनको जो है तो बहुत कुछ फंड देती है, उनके तीर्थ यात्राओं के लिए जो है तो जो है तो अपने लिए सरकारी ख़जाने खोलती है कि भाई जाओ हमारे तीर्थ यात्री आएंगे, श्रद्धालु आएंगे, तो उनको आने जाने की सहूलत, बहुत सी सहूलत देती है। ये आपने अखबारात में देखा है, टीवी पे देखा है। तो मुसलमान तो ये नहीं कहते ना साहब आपसे कि भाई हमारी जुमे की नमाज़ है कि हमको बस फ्री कर दो, कि हमको कोई कोई महिला फ्री कर दो, कि कोई सरकार रास्ते बंद कर दो, नहीं करते हैं। अगर रोड पे नमाज़ पढ़ते हैं तो उसकी कोई मजबूरी होती है कि मस्जिद खचाखच भर जाती है तो मजबूरी में लोग नमाज़ पढ़ते हैं।
मजबूरी में लोग नमाज़ पढ़ते हैं। तो आपको तो आपको तो खुश होना चाहिए, बल्कि तो आपने तो वहाँ के इंतज़ामिया ने तो ये कोशिश करना चाहिए था कि भाई वहाँ की जो आपने चार दो माला जो एक्स्ट्रा बनाया है, क्या वाकई मुसलमानों की आबादी इतनी है, क्या वहाँ पर उतनी गुंजाइश है, क्या इतनी ज़रूरत थी है? तो वहाँ के जो लोग हैं बड़े, हमारे ख़ास हमारे हिंदू भाई हैं, उन्होंने दिल बड़ा करना चाहिए था कि भाई हमारे मुसलमान भाइयों को नमाज़ के लिए तकलीफ़ ना हो तो हम उनके साथ में हैं। अगर उन्होंने परमिशन नहीं निकाला है, कुछ निकाला है, तो परमिशन का मंजूरी दे सकते थे। हमारे पास कानून भी है ना, आप मंजूर दे सकते हैं भाई पेनल्टी भरी है, आप आपने परमिशन नहीं ली है, उसका जो भी सरकारी एक निज़ाम होता है कारपोरेशन का, बल्दिया का, उसके हिसाब से उनसे दरख्वास्तें मंगाइए और उनको मंजूरी दीजिए, उनको उनको लीगलाइज कीजिए। अब ज़रा सोचिए, हम तमाम जो हिंदू संगठन के लोग, जो तमाम मेरे हिंदू भाई बिरादरान वतन, मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, क्योंकि मैं ख़ुद भी एक मुस्लिम कम्युनिटी से आता हूँ, मैं समाज सेवक भी हूँ, सोशल मीडिया चलाता हूँ, एक साप्ताहिक पेपर का संपादक भी हूँ, और मैं देश के लिए हमेशा अखंडता के लिए आवाज़ बुलंद करते रहता हूँ। गंगा जमुना तहजीब का कल्चर इस मुल्क में कायम रहे, इसके लिए मैं कोशिश करता हूँ। और वही नज़रिए से मैं तमाम देश के हमारे जो सौ करोड़ जो हिंदू भाई हैं, तमाम जो हिंदू संगठन के जो लोग हैं, तमाम जो देश भर में फैले हुए हमारा भाजपा के नेता है, प्रधानमंत्री जो है तो नरेंद्र मोदी साहब है, भगवत भगवत जो है मोहन भागवत साहब है, तमाम बीजेपी के जो नेता है, शिवसेना के नेता है, जो है हमारे बजरंग दल है, विश्व हिंदू परिषद है, हम मैं एक सवाल करता हूँ, मैं आप सबसे मेरा सवाल है, और यकीन मानिए कि ये सवाल एक एक तरह से मेरा ज़रूर सुनाई दे रहा है आपको कि भाई एक सवाल एक एक बंदे ने किया, एक मुसलमान पत्रकार ने किया, लेकिन यकीन मानिए ये जो मैं सवाल आपसे करने जा रहा हूँ ये पूरे तीस करोड़ मुसलमान आपसे सवाल कर रहे हैं। अपने दिल पे हाथ रख के जवाब दीजिए। वो सवाल ये है कि जब बाबरी मस्जिद का फैसला हुआ, बाबरी में फैसला हुआ, फैसला कैसा हुआ, क्या हुआ, आपको इल्म है, उसके अंदर आस्था का भी जिक्र आया। उसके बाद जो है तो मुसलमानों ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को सर तस्लीम किया, बल्कि अपने सर सर पे आंखों पे रखा और ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम, हम सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले का हम एहतराम करते हैं, उनका आदर करते हैं कि मुसलमानों ने बाबरी मस्जिद, हमारे जो देश के जो हमारे करोड़ों हिंदू भाई हैं और जो जिनकी एक आस्था थी, एक कहना था प्राचीन भारत के हिसाब से या उनके जो भी धार्मिक विचारों के हिसाब से या लेखी के हिसाब से कि श्री राम भगवान वहाँ पर जो है तो जो है तो उनका जन्म हुआ था, जो भी सारी बात थी, हाँ, तो मुसलमानों ने जो है तो आपकी आस्था का इतना आदर किया, इतना आदर किया, जबकि उसमें आस्था का भी जिक्र आया तो देश के तीस करोड़ मुसलमानों ने बोले कि नहीं चलो ये बहुत सालों से इशू चल रहा है, इसके ऊपर देश में कई बार दंगे भड़के, कई हज़ारों मतलब सैकड़ों मतलब कई सैकड़ों जाने गई, कई कई करोड़ों का नुकसान हुआ, इसके देश की हमारी बदनामी भी हो रही है, हिंदू मुस्लिम एकता मुतासिर हो रही है, सारी बात हो रही है, नफरत नफरतों की दीवार खींची जा रही है। तो देश के तीस करोड़ मुसलमानों ने जब फैसला आया तो पूरे देश इतिहास गवाह है, पूरे भारत का देश गवाह है कि एक भी कहीं दंगा नहीं हुआ कि मुसलमान रास्तों पर आए और उन्होंने ये कहा कि नहीं बाबरी मस्जिद आपने आपने हमसे छीने कैसा, जबकि मुसलमान मतलब कई सालों से लड़ रहे थे, कई सालों से लड़ रहे थे, हज़ारों उसके ऊपर उन्होंने मेमोरेंडम दिए, धरना दिया, मोर्चा दिया, कई रैली निकाली, और कई इसके ऊपर दंगे भी भड़क गए, कई कई जाने गई, कई जेल के सलाखों के पीछे गए। ये सब इतिहास जो है तो हमारे देश की जो करता धरता है आपको पता है। तो मैं हमारे नरेंद्र मोदी जी से और शिमला के हमारे वहाँ के जो है, वहाँ के जो मुख्यमंत्री साहब है, बिस्वा साहब जो भी है, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, भाई एक बतौर मुसलमान, और यूँ समझ लीजिए कि ये सवाल मेरा अकेले का नहीं, ये तीस करोड़ मुसलमान आपसे पूछ रहे हैं। जब मुसलमान इतना दिल बड़ा कर सकता है, तीस करोड़ मुसलमान इतना दिल बड़ा कर सकते हैं कि हमारे हिंदू भाइयों की आस्था को देखते हुए बाबरी मस्जिद का फैसला जो आता है और ये कोर्ट से कहता है कि भाई ये आज से राम मंदिर है, तो मुसलमान उसको फैसला को कबूल कर लेते हैं और वो जो भी पचासी एकड़ सत्तर एकड़ जो भी ज़मीन थी और वो उसको जो है तो हमारे हिंदू भाइयों के हवाले कर देते हैं। और वहाँ आज की तारीख में आलीशान राम मंदिर बना हुआ है, पूरी दुनिया से लोग आ रहे हैं, पूरे भारत से लोग आ रहे हैं, वहाँ दर्शन कर रहे हैं और बड़ा अच्छा एक वहाँ का खुशगवार माहौल चल रहा है। तो क्या आपका दिल, क्या आपका दिल इतना छोटा है कि एक मुसलमान अपनी खुद की मिल्कियत पे, अपने चंदों के पैसों से, अपने जेब से खर्चा करके अगर दो माले की दो माले चढ़ा लेता है और ये सोच के चढ़ा चढ़ा लेता है कि भाई वो मुसलमान के रास्ते पे नमाज ना पड़े और कई रास्तों को रास्ते में चलने वालों को तकलीफ़ ना हो, या दूसरे अल्फाज में हमारे हिंदू भाइयों को तकलीफ़ ना हो, जो भी हो वो कर देता है। तो आपका दिल इतना छोटा है कि जो मुसलमान हमारे हिंदू भाइयों की श्रद्धा को देखते हुए हमारे तमाम इस्लामी संगठनों ने बाज़ाब्ता सब मुसलमानों को संभालते हुए कहा कि फ़ैसला जो भी आएगा आपको कबूल करना पड़ेगा, और हम सब ने इसको कबूल किया। मैं भी मुसलमान हूँ, हमने भी कबूल किया कि हमारे बड़े कह रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट कह, कह रहा है, हमने कबूल किया। और जो भी सत्तर अस्सी पचासी एकड़ जो भी ज़मीन थी, बल्कि ज़्यादा है वो वो आपके हवाले की, तो आपका दिल इतना छोटा है? ये सवाल मैं तमाम देश के सौ करोड़ हमारे हिंदू भाइयों से बड़ी निम्रता के साथ हाथ जोड़ के पूछना चाहता हूँ कि आए मेरे हिंदू भाइयों, आए मेरे देश के मेरे भाइयों, आए मेरे तमाम भारतीयों, मैं खुद भी भारतीय हूँ, आपसे सवाल करता हूँ कि आपका दिल इतना छोटा है कि एक मुसलमान बाबरी मस्जिद का फैसला सर आंखों पे संभाल लेता है, आपके हवाले हम कर देते हैं। जब देश की संकट आता है तो हम गर्दनें कटाने कटा देते हैं। अब्दुल हमीद हमीद के नाम, अब्दुल हमीद के एक शक्ल में हम शहीद हो जाते हैं, ब्रिगेडियर उस्मान की शक्ल में हम शहीद हो जाते हैं। पता नहीं ऐसे कई मुसलमान शहीद हुए देश को आज़ाद कराने के लिए। मुसलमान जो कट्टर मुसलमान जिसे मौलवी इकराम कहते हैं या आपकी भाषा में मौलवी मुल्ला कहते हैं, उन्होंने फांसी के फंदे को चूमा। कि इसलिए चूमा था कि वह देश को कोई इस्लामी राज बनाना चाहते थे? नहीं, उनकी सोच तो ये थी कि हमारे देश को हम अंग्रेज़ों से ग़ुलामी से आज़ाद कराएं और इस मुल्क इस मुल्क में हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई हम मिलकर रहे। ये सोच विचार थी। उनकी आत्माएं, उनकी रूह ऊपर अगर आसमान से देख रही होगी और आपकी आप हज़ारों के तादाद में लोग सड़क पे आ गए हैं और अभी कह रहे हैं कि दो माला गिरा दो, सोचिए उनकी आत्माएं क्या कह रही होंगी।
क्या उनकी आत्माओं को, उनकी रूहों को दुख नहीं हो रहा होगा कि जिस भारत को, देश को आज़ाद कराने के लिए हमने अपनी जानों की बलि दी कि हमारा महान भारत आज़ाद हो जाए, और हम उनके अनुयायी यानी कि जो शहीद हुए, जिन्होंने फांसी पे लटके आज उनकी आल की आल यानी कि उनकी नस्लें, उनकी औलादें आज भारत में ज़िंदा है और उनकी, उनको आज कहीं कहीं ऐसी तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। तो बताइए, अपने दिल पे हाथ रख के बताइए, इसके अंदर कोई राजनीति मत लाइए, थोड़ी देर के वास्ते कानून कायदे के बीच में मत लाइए। मैं कानून कायदे के बीच में मत लाइए इसलिए शब्दों को इस्तेमाल कर रहा हूँ कि जब राम मंदिर का फैसला आता है, बाबरी मस्जिद का फैसला आता है, तो मुसलमान अपने ऊपर उठकर ये वो कानून के बीच में लाए, बल्कि ये कहा कि नहीं, जब आस्था का जिक्र आया तो ये हमने आप, हमने आपको एक, एक कानूनी हिसाब से आपको तोहफे में दे दिया, यही कहा जाएगा ना। तो मुसलमानों ने इतना बड़ा दिल किया और आप जो है तो एक दो मजली, दो मजली चढ़ा देते हैं। अरे साहब, वो तस्वीर में बता रहे हैं कितने लोग नमाज पढ़ेंगे दो, दो मजली के अंदर, बहुत से बहुत पाँच छः सौ लोग पढ़ेंगे। लेकिन अगर आप, अगर आप रोड पे नहीं आते तो पूरी दुनिया देख रही है साहब, पूरी दुनिया देख रही है और इस्लामी राष्ट्र, इस्लामी राष्ट्र के लोग भी देख रहे हैं। मैं इस्लामी राष्ट्र का शब्द इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि हमारे देश को पूरे इस्लामी राष्ट्र में बहुत ही सम्मान से देखा जाता है। इसलिए देखा जाता है क्योंकि यहाँ पर सब लोग, सब समाज के लोग मिल के रहते हैं और भारत में सब धर्मों को जो है तो अपने तरीके से जीने की आज़ादी है, इसलिए सम्मान किया जाता है। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कई बार उन्होंने इस्लामी राष्ट्र का दौरा किया है दस साल के अंदर, तो आपने देखा है कि कितना उनको सम्मान मिला है। और सबसे एक बड़ी बात, मैं तमाम देश के सौ करोड़ हिंदू भाइयों से मैं ये सवाल करना चाहता हूँ, बड़ी निम्रता के साथ फिर एक बार हाथ जोड़ के सवाल करना चाहता हूँ कि तमाम मेरे देश के मेरे हिंदू भाइयों और तमाम देश के नेताओं, यूएई के अंदर, अरब इमारात के अंदर, वहाँ के इस्लामी राष्ट्र ने वहाँ पर जो हज़ारों लाखों हमारे हिंदू भाई जो अरब कंट्री में काम करते हैं, उनकी आस्था को देखते हुए ताकि पूजा पाठ में परेशानी ना हो, तो उनको जो है तो <clears throat> मंदिर बनाने की परमिशन दी। <clears throat> और ख़ास बात यह है कि वहाँ के जो इस्लामी राष्ट्र के जो वहाँ के जो लोग हैं, इसको आपकी शक्ल में हम हमारी भाषा में कहेंगे जैसे आमदार, खासदार, वहाँ के जो बड़े बड़े प्रमुख जो लोग हैं, व्यक्ति है, वो जो है तो मंदिर के उद्घाटन में शरीक रहे। वहाँ की सरकार ने अपनी तरफ से जो भी कुछ उनको फंड देना था फंड भी दिया। यानी कि इस्लामी राष्ट्र ने भी इतना बड़ा दिल किया कि हमारे पास जो हिंदू, हमारे जो का, कारीगर, जो बड़े बड़े लाखों की संख्या में जो भारत से आने वाले हिंदू हैं या और भी देश से वाले हिंदू हैं, ताकि वह हिंदू भाइयों को एक, एक आस्था का स्थान मिले, एक पूजा पाठ का स्थान मिले, उनको एक पवित्र मंदिर मिले, तो उन्होंने मंदिर बनाने के लिए अपना योगदान दिया। उन्होंने इतना बड़ा दिल किया। क्या हमारे भारत देश का दिल, क्या मेरे सौ करोड़ मेरे भाई हिंदू, हिंदू भाइयों का दिल, आपका जो रोड पे आए मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि आपका इतना दिल छोटा है। एक तरफ इस्लामी राष्ट्र के अंदर हमारे, जबकि ये लोग वहाँ के नागरिक भी नहीं हैं, कुछ होंगे थोड़े बहुत वो अलग शक्ल होंगी, जब किसी में काम करते हैं ये पंद्रह साल से बीस साल से काम करते हैं तो एक इस्लामी देश का दिल इतना बड़ा हो जाता है कि यहाँ पर जो बीस साल से काम कर रहे हैं, हिंदू भाई काम कर रहे हैं, भारत के रहने वाले, जो हिंदुत्व को मानते हैं, श्री राम की पूजा करते हैं या जो भी हिंदुत्व की वो, वो है, और उनके लिए वो सिर्फ काम करने, जबकि परमानेंट भी नहीं है, वहाँ के रहवासी भी नहीं है, उसके बाद भी मंदिर बना के देते हैं। और यहाँ के जो मुसलमान जिन्होंने यहाँ मस्जिद को बनाया है शिमला के अंदर, वो कट्टर भारतीय हैं, वो यहाँ भारतीय है, वो वोट देते हैं, आमदार के टाइम वोट देते हैं, खासदार में वोट देते हैं। और यहाँ के मुसलमान, हम इतिहास गवाह है कि उन्होंने हमारे हिंदू नेताओं को वोट दिया, कभी कांग्रेस की शक्ल में, कभी वहाँ के अलग अलग पार्टी की शक्ल में, कभी भाजपा की शक्ल में आपको वोट दिया साहब। वहाँ रहते हैं, प्रॉपर्टी बनाते हैं, टैक्स देते हैं, लाइट का बिल भरते हैं, पानी का टैक्स भरते हैं, और टाइम आने पर जो है तो हमारे समाज को बनाने के लिए, देश की अखंडता के लिए, एकता के लिए अपना योगदान के लिए तैयार रहते हैं। क्या इतनी छोटी बात को इतना बवाल मचाना ज़रूरी था? जबकि हम ये भी देखते हैं दूसरी तरफ के कभी दिल्ली में, कभी मुंबई में जो है तो साधु संतों के, हमारे धार्मिक इस्लामी लोगों के जो है तो सम्मेलन होते हैं। हमारे आदरणीय साधु साहब और उलमा इकराम जो है तो आके मिल, मिलते हैं, गले बैठते हैं, बात करते हैं। और एक तरफ जो है तो ये नज़ारा देखने को मिलता है, एक तरफ हम गंगा जमुना तहजीब की बात करते हैं, एक तरफ हम हिंदुत्व की बात करते हैं, एक तरफ हम राम राज्य की बात करते हैं। और राम राज्य के अंदर आप ये कहते हैं कि हम ऐसा राम राज्य लाना चाहते हैं लोकशाही माध्यम से कि जिसके अंदर हर एक को न्याय मिलेगा, हर एक को न्याय मिलेगा, किस पे अन्याय नहीं होगा, किस पे अत्याचार नहीं होगा। अगर मैं महाराष्ट्र की बात करूं तो यहाँ पर यह नारा लगाया जाता है कि हम आदरणीय शिवाजी महाराज का स्वराज्य के जो उन्होंने स्थापना की थी, उस डगार पर, उस रास्ते पर लोकशाही माध्यम से हम एक साम्राज्य काम करना चाहते हैं, स्वराज्य काम करना चाहते हैं, ताकि आदरणीय शिवाजी महाराज का सपना पूरा हो। तो मैं आपसे बड़ी निम्रता निम्रता से पूछना चाहता हूँ कि वही शिवाजी महाराज ने मुसलमानों को लेके चला, उनकी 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 जो अगर पार्लियामेंट कह सकते हैं आज की भाषा में, तो कितने मुसलमान के साथ में थे। शिवाजी, आदरणीय शिवाजी महाराज ने एक मस्जिद को तामीर भी किया। ज़रा सोचिए कि शिवाजी महाराज ने एक मस्जिद को बना के दिया ताकि ये मुसलमान नमाज पढ़े, जो आज मराठा साम्राज्य के लिए लड़ रहे हैं, जो आदरणीय शिवाजी महाराज से आज खड़े हुए हैं, उनके लिए जान देने के तैयार है। तो शिवाजी महाराज ने उनको मस्जिद बनाने के मस्जिद बना के दिया है। इसलिए दिया है कि वो साम्राज्य की वकालत करते हैं, शिवाजी महाराज के वफादार हैं। तो शिवाजी महाराज ने भी जो तोहफे मस्जिद बना के दिया। तो क्या शिमला के जो मुसलमान क्या भारत के वफादार नहीं है? क्या भारत को नहीं मानते हैं? क्या तिरंगे को सलामी नहीं देते हैं? क्या क्या वक्त आने पे भारत के लिए जीने मरने को अपनी शान नहीं समझते हैं? समझते हैं साहब। आज भी अगर यकीन मानिए, अगर देश पे संकट आता है तो बड़ी संख्या में, लाखों की संख्या में सबसे पहले आपको मुसलमान आगे जाते हुए दिखाई देंगे। अगर मैं भी अपने तौर से ये ऐलान करता हूँ कि मेरे देश पे अगर संकट आया है, तो मैं एक ऐलान करता हूँ कि अगर कोई संकट आए तो यकीन मानिए, मैं चाहे चाइना की जंग हो या पाकिस्तान की हो, अगर समय आता है तो मैं, हालांकि मैं फ़ौजी नहीं हूँ, लेकिन भारत सरकार से मेरी अनुरोध है कि मुझे बुलाइए, आप मुझे बुलाइए, हम बॉर्डर पे जाके हम पत्थर मारेंगे देश देश के लिए, हम दुश्मन को पत्थर मारने का काम करेंगे। अगर मुझे गोली चलानी नहीं आती है तो मैं मेरे देश के जवानों को उनकी सेवाएं दूंगा, मैं उनको पानी पिलाने का काम करूंगा, मैं उनके लिए हमाल बन जाऊंगा, मैं देश के लिए टाइम आने पे मरने मर जाऊंगा। हमें बुलाइए आप।
हमें बुलाइए और हम आपसे कोई पैसा नहीं मांगेंगे, कोई अवार्ड नहीं मांगेंगे। ये हमारा जुनून है भारत के लिए, ये हमारा एक जज्बा है। और जब हमारे सामने एक मस्जिद साहब कोई प्रॉपर्टी नहीं है, कोई बहुत बहुत बड़ा ऐसा कोई लोन नहीं है, कोई ऐसी बहुत बड़ी बात नहीं है, मुसलमानों की अपनी प्रॉपर्टी है, उन्होंने चंदे से जो भी खरीदा है, सिर्फ इतनी गलती हुई कि शायद उन्होंने बढ़ा दिया होगा, पेपर में आ रहा है, ठीक है। तो क्या आपका दिल इतना बड़ा नहीं है कि जो मुसलमान देश के लिए पैमाने पर कुर्बानियाँ देता है, शहादतें देता है, देश को आज़ाद कराने में इतना बड़ा योगदान दिया है, क्या आपका इतना दिल छोटा है कि आपने कानून की आड़ में कि नहीं ये गैर गैर कानूनी है, ऐसा है, ठीक है, हम मानते हैं अगर गैर कानून गैर कानूनी होंगी, है, अगर है तो बिल्कुल है, तो क्या आप उसका अच्छा बेहतर रास्ता नहीं निकाल सकते थे एक कानूनी हिसाब से, ताकि देश के 30 करोड़ मुसलमानों का मैसेज चला जाए कि देश के 100 करोड़ हिंदू हिंदू जो है तो इस जिस देश के मुसलमानों को अपना छोटा भाई समझते हैं, इनको अपना बराबरी का दर्जा देते हैं, सम्मान करते हैं, कि इस तरह से हमारी गंगा जमुना तहजीब मजबूत नहीं हो सकती थी। ज़रा कल्पना कीजिए कि अगर हिंदू भाई आगे आ जाते और कहते कि हम जो है तो आप बनाइए, हम आपके साथ में हैं, कितना अच्छा पैगाम चले जाता और कौन सा अरबों का करोड़ों का नुकसान हो जाता साहब। बहरहाल ये एक बहुत बड़ा एक दर्द भरा मैसेज था, एक संदेश था। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस घटना से सबक लेते हुए हमारे तमाम जो हिंदू संगठन के लोग हैं इसके बहुत गंभीरता से सोचे आप, क्योंकि ये मामूली बात नहीं है। क्योंकि जब धर्म की बात आती है, जब धर्म की बात आती है, चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, पारसी हो, कोई भी हो, तो वो अपने धर्म से अपने जान से ज़्यादा प्यार करता है। वो एक ईश्वर को मानते हैं, मुसलमान उससे अल्लाह कह के पुकारते हैं या कोई और धर्म के लोग अलग अलग नामों से पुकारते हैं। हो सकता है पूजा इबादत करने का तरीका अलग हो, लेकिन हर कोई समाज का बंदा, वो बड़े लोग ये कहते हैं कि वो ईश्वर एक है, वो परमेश्वर एक है, उसको भले लोग अपने अपने तौर से भक्ति करते हैं। ये इतिहास में लिखा हुआ है, ये हम अक्सर प्रवचन में सुनते हैं, स्टेट से भाषण सुनते हैं। उम्मीद करते हैं कि इसके ऊपर आप गंभीरता से ध्यान देंगे। और आखिरी में जाते आते हमारे मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के जिम्मेदार गुजारिश है, तमाम भारत में आज से काम पे लग जाइए कि कौन सी मस्जिद, कौन सा कब्रिस्तान का रजिस्ट्रेशन है नहीं है, उन्होंने परमिशन लिया है नहीं भी लिया है। ऐसा भी देखने में आता है खेड़े पाड़े में जो मस्जिद होती है वहाँ के लोग गरीब होते हैं, वो बेचारे रोज़ कमाते रोज़ खाते हैं। वो मस्जिद बनी हुई है, बहुत बड़ी मस्जिद है, ये फ़र्ज़ करो, लेकिन रिकॉर्ड में बराबर नहीं है, ये टैक्स बराबर नहीं है। तो ऐसा एक लाहेमल बनाओ, एक ऐसे टीम वर्क तैयार करो और अपने खेड़ों में, पहाड़ों में, ताल्लुकों में फ़ोन करके पूछो कि भाई आपके खेड़े में कितनी मस्जिद है, गांव में 2-3 है, सब क्लियर है क्या, लाइट बिल क्लियर है क्या, परमिशन क्लियर है क्या, नहीं है तो गरीब अगर बस्ती है, गरीब गाँव है, तो उनको अपने शहर में बुलाइए। शहर में बुला के शहर के मतलब जो अच्छे अच्छे लोग हैं उनको उनको अपील कीजिए, उनसे चंदा जमा कीजिए, अतिया जमा कीजिए और वहाँ के रजिस्ट्रेशन कर पूरा करने में मदद कीजिए। जो भी कानूनी जो प-, जो प्रक्रिया होती है, जो कानूनी अमल होता है, ताकि आने वाले वक्त में अब क्या हो जाए भरोसा नहीं, क्या हो जाए भरोसा नहीं। ये अजीब सूरत हाल है। बहरहाल हम इतना ज़रूर कहेंगे कि यकीनी तौर से कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए, कानून के हिसाब से काम होना चाहिए, लेकिन कहीं कहीं कुछ बातों को हमें ऐसे ऐसे भी लेके चलना चाहिए। अगर किसी घटना को लेकर अगर हमारे देश के हिंदू भाई का दिल बड़ा करते हैं और उसको लेकर हिंदू मुस्लिम एकता परवान चढ़ती है, हमारी भाईचारगी बढ़ती है, तो यकीन मानिए हमें थोड़ा ऊपर उठकर या कानून से दो कदम आगे बढ़कर भी काम करना चाहिए। अगर देश मजबूत रहेगा, समाज मजबूत रहेगा, हमारी एकता मजबूत रहेगी, तो यकीन मानिए इससे बड़ी ताकत कोई नहीं है और इससे बड़ी कामयाबी कोई नहीं है। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस मानवता के संदेश को, इस एकता के संदेश को आप सुनेंगे और ख़ासकर हमारे जो तमाम मुसलमान लीडर हैं जो अभियान चला रहे हैं कि वक्फ बोर्ड को बचाना है, तो ज़रा इसकी फ़िक्रें कीजिए। मस्जिदें कितनी है, उनका रजिस्ट्रेशन है नहीं है, लाइट का बिल भरा हुआ नहीं है, टैक्स है क्या है, नल नल लिए थे, इलीगल ले ली थे क्या, इलीगल लिए थे क्या, इसके ऊपर भी हो जाएगा। कल खुदा न खास्ता अगर कोई मस्जिद के अंदर नल काटे काटे जा रहा, खुदा न खास्ता अगर ऐसी हरकत हुई और मालूम पड़ा कि वो इलीगल नल था, तो कितनी शर्म की बात है, कितनी शर्म की बात है। ये एक मैं खैस आर आई पी बात कह रहा हूँ, तो बारीकी से जाँच कीजिए और आज से काम पे लग जाइए भाई, और बिल्कुल हर के काम कानून के फ्रेम में रह के कीजिए, ताकि आने वक्त में अगर अल्लाह ना करे कोई अगर बात ऐसे उठती है तो हमको कोर्ट में जाने को या पुलिस महकमे में जाने को, पुलिस अफसरान के पास जाने को, हुकूमत के जाने को, हुकूमत के पास जाने को हमको बहुत अच्छा रास्ता मिले। हम एतमाद के साथ सर उठाकर बावक़ार तरीके से हम अपने मौक़िफ़ को पेश कर सके, हम अपने जायज़ मुतालबात को पेश कर सके, हम हमारी ख़ब्रस्तानों का, हमारे आस्थानों का, हमारी दरगाहों का, हमारी मस्जिद का हम बेहतर तरीके से बावक़ार तरीके से तहफ़्फ़ुज़ कर सके। इसके लिए ये भी कोशिश कीजिए, खाली बचाओ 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 चक्कर में क्या होगा, ये मस्जिदों का बांधकाम हो जाएगा। क्योंकि कई हमारे पास सादा मामला है, पुरानी मस्जिद है, चढ़ रहा चढ़ रहा, हमें भी दो है, तो इसके ऊपर काम पे लगिए। ये मत बोलिए गंगापुर वालों का काम है ना भाई, औरंगाबाद वाले क्या करेंगे, नहीं, यहाँ के आप फ़ोन लगाइए, भाई क्या मसला है, कोई मामला रुका हुआ है क्या, पैसों कमजोरी है क्या, आपके पास गरीबी ज़्यादा है क्या, गरीब गाँव है क्या, औरंगाबाद में आओ, हमारा इमारत शरिया है, मुस्लिम पर्सनल लॉ के जिम्मेदार है, मुस्लिम नुमाइंदे कौन से जिम्मेदार है, उनको फ़ोन करके बुलाओ, भाई आपका मसला क्या है, माशी मसला है क्या, पैसे का मसला है क्या, पच्चीस तीस हज़ार भरना है क्या, लीगलाइज करना है क्या, चंदा जमा करके अच्छे अंदाज से दो, ये भी मदद करो और यही ओरिजिनल मदद है। क्योंकि अल्लाह से घर से बड़ा कोई नहीं भाई। अब वो रिका में खाली ज़मीन पड़ी चक्कर में क्या होगा, अल्लाह घर पे अगर मुसीबत आ रही है ऐसा आ जाए और खुदा ना खास्ता कल और अगर सौ एक मस्जिद भला आ जाएंगी तो क्या करेंगे आप, कब भागते फिरेंगे। और जब वो वो गलतियाँ बताएंगे तुम्हारा लीगल नहीं है, परमिशन नहीं है, ये ये है वो है, कागज़ नहीं बढ़ा, ये सारी बात है, और गैजेट नंबर के साथ सारी बात है। और मस्जिद, और ख़ास बात यह है कि पूरा बोर्ड भी लगा हुआ है, हो सके तो उसका गैजेट नंबर क्या है, परमिशन नंबर क्या है, सर्वे नंबर क्या है, ऐसा बोर्ड भी लगाओ, ताकि जो आने वाले मोहल्ले के जो लोग होते हैं नमाज को आते हैं उनके इल्म में इजाफा है कि मस्जिद का नाम ये है, मस्जिद की स्थापना इसी हुई थी, या मदरसा की स्थापना ये हुई थी, इसका गैजेट नंबर ये है, कि सर्वे नंबर ये ये आप नए सौ रुपये ना कोई हलचल करो, क्योंकि आप लोग चांद पे जा रहे हैं।
अरे वहीं हमें तो वहीं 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 फिर रहे, वहीं फिर रहे। तो ज़रा इससे ज़रा बचो आप ज़रा, आप ज़रा आंख के चतरा पर करो ना। अब हमको मालूम रहेगा कि कौन सी मस्जिद है, ऐतिहासिक है, मुगल के ज़माने की है, वहाँ बोर्ड लिख के लगाओ ना भाई। अरे बोर्ड को पैसे कितने लगते हैं? हज़ार रुपये लगते। हज़ार रुपये लगने के वास्ते कम से कम वहाँ के अतराफ के लोग मालूमात होती, ताकि अगर हमारे बड़े मर गए, जो करता धरता मर गए, अगर हम जिंदा है तो हम बोलेंगे कि यहाँ बोर्ड लगा हुआ था, वो ज़मीन इतनी, वो साल मस्जिद साल पुरानी है, उसका गैजेट नंबर ये है, उसका सर्वे नंबर ये है। अगर हमको मालूम रहेगा, हमारे बच्चों को बताएंगे, हमारे बच्चों को मालूम रहेगा तो उनके बच्चों को बताएंगे। आने वाले वक्तों में शायद कुछ शरारत शर पसंदी का अंदेशा ना हो। ये करो ना भाई, आगे करो ना। उठे तो ऐसा उठे कि सो रहे भी नहीं, जागो जागो जागो, सब सब काम पे लग गए, रोड पे रोड पे मस्जिद पे लग गए। अरे इसके ऊपर भी काम पे लगो। ये आपसे एक दर्दमंद है, उम्मीद मेरी बात को बुरा ना मानिए, मैं बहुत तड़प से बोल रहा हूँ। हर हमारे हिंदू भाइयों से भी मुखातिब हुआ, आप भी मेरी बात पे मेरी बात पे गौर फरमाएं, हमारे देश की एकता के हिसाब से आप भी गौर फरमाएं। उलमा इकराम भी जो है तो जो कमियां हैं, जो लापरवाहियां हैं, जो भी है, आप सारी बातों को मट्टी डालो नए सिरे से कि हम तहफ़्फ़ुज़ के हिसाब से कागज़ पत्र बनाने में कमी पड़ रही है, उस पर आप भी इसे काम पे लग जाओ। जैसे काम पे लग गए ना, इसमें सो रहे नहीं, बस चौरा भी यही दिख रहा, कोई भी आ रहा है तुमने कहा कि क्यू आर कोड, अरे ऐसा ऐसा लग रहा है अपनी प्रॉपर्टी ज़्यादा मोहब्बत कर रहे हैं। अच्छी बात है भाई, तो ये जुनून है ना, तो अपने अपने गांव की, खेड़े की, पाड़े की, महल्ले की, मस्जिद की, आस्थाने की, दरगाह की, इसकी उसकी, उसके बचाने के वास्ते भी ये अभियान चलाओ। अगर कुछ कुछ टैक्स भरा हुआ नहीं है, कुछ कागज़ पत्र क्लियर नहीं है, रजिस्ट्रेशन क्लियर नहीं है, कमेटी बराबर नहीं है या अधूरी है, इसकी भी जान के रखो, उसकी भी काम पे लगो कि ऐसा ना हो कि भाई बड़े के चक्कर में इधर बड़ा काम हो जा रहा और बड़े काम वो जा रहा। बहरहाल उम्मीद है कि आप इसके ऊपर जागेंगे और बेहतर से बेहतर और मौसर तरीके से, अच्छे अंदाज से, लीगलाइज अंदाज से आप आगे बढ़ेंगे, ताकि आने वाले वक्तों में किसको शरारत करने का, कुछ उंगली उठाने का मौका ना मिले। देखते रहिए आप SDM_news चैनल। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।